नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर hariniwas। चैनल का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti। महाभारत सौप्तिक पर्व चल रहा है। अश्वत्थामा ने अपना निर्णय कृपाचार्य और कृतवर्मा को जब सुनाया कि मैंने ये निश्चय किया है कि सोते हुए ही पांडवों के शिविर पे आक्रमण करना है और सोते में ही सबको मार देना है, तब कृपाचार्य कहते हैं तथैव सुहृदम प्राज्ञम कुर्वाणम कर्म पापकम। अगर आपका कोई मित्र, आपका कोई संबंधी, आपका कोई साथी कोई पाप कर्म करने की कोशिश करता है तो उसके साथियों की जवाबदारी है कि यथाशक्ति उसको रोकने की कोशिश करें। और मुझे यह स्पष्ट प्रतीत होता है कि ना बधा पूज्यते लोके सुप्ता नाम ये धर्मता। अगर धर्म की बात की जाए तो सोते हुए लोगों को मार डालना ये किसी भी जगह पे धर्म नहीं माना गया है। और जब आप अधर्मपूर्ण कार्य करते हैं तो आपको किसी भी तरीके से मानसिक शांति नहीं मिलती है। तात एन पश्चान्न तप्य से, इसलिए मैं तुमको रोक रहा हूँ जिससे बाद में तुमको पछताना ना पड़े। कृपाचार्य के भांजे हैं, भांजा पुत्र तुल्य होता है। कई बार तो मैं तो ये कहता हूँ कि माँ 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 में एक माँ होती, लेकिन मामा में तो दो माँ होती है। तो कृपाचार्य बड़े प्रयत्न से यहां अश्वत्थामा को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो तुम अधर्म का आचरण करने की कोशिश कर रहे हो ये मत करो, क्योंकि ये करने से तुमको आत्मसंतोष नहीं मिलेगा, बल्कि ऊपर से और अधिक मानसिक संताप और पीड़ाएँ तुमको मिलेंगी। तब अश्वत्थामा कहता है एवमेव यथार्थत्वं मातुलेह न संशया। अरे मामा, तुम जो कह रहे हो ये बात बिल्कुल सच है कि व्यक्ति को अधर्म का आचरण नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर किसी ने अधर्म का आचरण किया है तो उसके सामने आप अधर्म का आचरण करें, इसको कभी गलत नहीं माना गया है। देखिए, यही जीवन का सत्य है। हम जब अपने मन से एक निर्णय कर लिया करते हैं तो फिर हमें कोई कुछ भी समझाना चाहे, हमें अपनी बात ही योग्य लगती है और सामने वाले की बात हम सिर्फ कान से सुनते हैं और एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल देते हैं। कई बार तो उसी कान से निकाल देते हैं, दूसरे कान तक का रास्ता भी उसको तय नहीं करने देते। अश्वत्थामा को एक उलूक के पास से ज्ञान मिला है कि आप सोतों को मार दो, सोते हुए लोगों को मार दो। अब जब आप किसी ऐसे निकृष्ट दुष्ट के पास से कोई ज्ञान प्राप्त करेंगे तो वो ज्ञान हितकारक तो नहीं होगा। और फिर अश्वत्थामा जैसा व्यक्ति, जिसके पिता ने उसका लालन पालन सिर्फ़ इसी प्रकार से किया है, जिसका शास्त्र निषेध करते हैं। शास्त्रों ने हमेशा यह कहा है कि लालनाथ पुत्रो भी नश्यति। अगर आप अपने पुत्र का ज़्यादा प्यार करेंगे, लालन पालन उसका करेंगे, लालन पालन का अर्थ है कि ज़्यादा उसकी हर इच्छा को पूर्ण करेंगे तो उसका विनाश निश्चित है। विनाश निश्चित है, या उसमें जो संस्कार चाहिए वो संस्कार उसको नहीं मिलेंगे। तो ऐसा जिद्दी पुत्र अश्वत्थामा, वो मामा की बात को क्या समझेगा? वो मामा को जवाब देते हुए कहता है कि आपकी बात बिल्कुल सच है, लेकिन अधर्म का आचरण मैंने शुरू नहीं किया, पहले पांडवों ने शुरू किया है। मेरे पिता के सामने अश्वत्थामा की मृत्यु का समाचार दे करके और जब उन्होंने शस्त्रों का परित्याग कर दिया तो धृष्टद्युम्न ने जिस प्रकार से उनके बाल पकड़ के और उनके सिर को काटा है, उसका बदला धर्म से, अधर्म से कैसे भी हो लेना चाहिए। अरे कर्ण, जिसका चक्र, जिसका रथ का पहिया ज़मीन में फंस गया था, उस स्थिति में कर्ण को मार दिया। आपको याद है पितामह भीष्म को कैसे मारा? शिखंडी को आगे रख के जब उन्होंने अपने शस्त्रों का परित्याग कर दिया, तब गांडीवधारी अर्जुन ने उनके ऊपर बाणों की वर्षा करके उनको बींद के रख दिया। भूरिश्रवा को ये कौरवों के पास चार लोगों की मृत्यु के ऐसे हैं कि हर व्यक्ति उसी गाने को लेकर के गाने लग जाता है। दुर्योधन ने भी हमेशा इसी गाने को गाया है, इसी गाने को इस समय अश्वत्थामा गा रहा है कि इन सबको मारने में पांडवों ने कहाँ धर्म का आचरण किया है? और जब उन्होंने अधर्म का आचरण शुरू ही कर दिया है तो भैया अधर्म को अधर्म से ही पूर्ण करना चाहिए। और इन सबको अगर भूल जाएँ तो भीमसेन ने जिस प्रकार से जंघाओं के नीचे, कमर के नीचे, जंघाओं के ऊपर गदा का प्रहार करके हमारे राजा को मारा है, जिन्होंने हमें हर तरीके से समृद्धि दी है, उसका बदला तो लेना बनता है। और फिर कृपाचार्य और कृतवर्मा, जो बिल्कुल पूरी तरीके से उसके साथ सम्मत नहीं है, वो कोई जवाब नहीं देते हैं अश्वत्थामा को तो अश्वत्थामा स्वयं उठ के और अपना रथ तैयार करके उस पर बैठ के निकलने लग जाता है। तब कृपाचार्य पूछते हैं कि भाई तुम अभी कहाँ जा रहे हो? तो बोले, मैंने तो अपना निर्णय आपको सुना दिया है, इसलिए मैं तो जा रहा हूँ।
मैं अकेला जाऊँगा, लेकिन जो मेरा निर्णय है, मैं उससे पीछे नहीं हटूँगा। अब जैसे पुत्र मोह होता है, ऐसे कृपाचार्य अश्वत्थामा के मोह में आकर के, और कृतवर्मा का तो अपना इस समय कोई निर्णय है नहीं। जब दो लोग एक पक्ष वाले हों तो तीसरा भी उनके साथ। ऐसे ये तीनों योद्धा जो हैं, वो वहाँ से प्रस्थान करते हैं। तीनों योद्धा शिविर के बाहर जाकर के पहुँचे हैं। निर्णय ये हुआ कि जो द्वार है, उसका मुख्य द्वार है, वहाँ पे कृतवर्मा और कृपाचार्य खड़े रहेंगे, जिससे कि अगर और कोई बात है तो वो अश्वत्थामा की रक्षा करेंगे और अश्वत्थामा को जो करना है वो अंदर जाकर के करेंगे। अश्वत्थामा जैसे शिविर के द्वार के अंदर जाने की कोशिश करता है, वहाँ उसको एक विशिष्ट आकृति दिखाई देती है। तत्र भूतम महाकायम चंद्रार्क सदृश द्वितीय इसका पूरा विस्तार से वर्णन किया है कि किस प्रकार की एक आकृति उनको वहाँ उस शिविर के मुख्य द्वार की रक्षा करती हुई दिखाई देती है। पहले तो वर्णन किया, लेकिन अब वो वर्णन करने में कभी भी जब खुद को सक्षम नहीं पाता है, तब वो कहता है, नैव तस्य वपुः शक्यम प्रवक्तुम वेश एवचा उसके शरीर और उसके वेश का वर्णन करना बिल्कुल कठिन है। सर्वथा तो तदा लक्ष्य स्फुटे यूरपि पर्वता। बस इतना कह सकता हूँ कि उस आकृति को अगर देख ले तो पर्वत भी डर की वजह से फट जाए। इस प्रकार की उस आकृति को वहाँ खड़ा देखता है। लेकिन अश्वत्थामा तो एक निर्णय के साथ आया है। वो वहाँ अपने दिव्यास्त्रों की और बाणों की जितनी वर्षा कर सकता है, उसके ऊपर करता है। उसको भय तो नहीं है। लेकिन जब उसकी सारी बाण वर्षा, सारे दिव्यास्त्रों के प्रयोग उसके सामने निष्फल जाते हैं, जो बाण छोड़ा वो उस व्यक्ति तक गया तो सही, लेकिन उसकी असर उस आकृति के ऊपर किसी प्रकार की नहीं होती है। द्रोण पुत्र निरायुधा। स्थिति ऐसी आ गई कि द्रोण पुत्र के पास कोई आयुध ही नहीं बचा है। तब उनको कृपाचार्य की बात याद आई कि उन्होंने कहा था कि भाई बड़ा विचार के काम करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। ब्रुवताम अप्रियम पथ्यम सुहृदाम ना सुनोतिया अब अश्वत्थामा को ज्ञान होता है कि अगर आपके मित्र सुहृद कोई अच्छी बात कहते हैं और आप अगर उसको नहीं सुनते हैं तो परिणाम इसी प्रकार का होता है। अब तो अश्वत्थामा को बड़ी निराशा, बड़ी पीड़ा हो रही है, बड़ा विचार कर रहे हैं कि शास्त्रों ने कहा है कि गो, ब्राह्मण, सुप्त, नशे में हो, ऐसे लोगों के ऊपर आक्रमण नहीं करना चाहिए। फिर भी आक्रमण करने के लिए मैं आ गया, मामा ने इतना मना किया। प्रतिज्ञानम ह्यविज्ञानम प्रवदंती मनीषिणा यदारभ्य क्रियाम काशित भयादि निवर्तते। और फिर उसको ऐसा लगता है कि विद्वान ये कहते हैं कि कुछ लोग काम प्रारंभ नहीं करते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उत्साह में आके काम शुरू तो कर देते हैं, वो उसको अंत तक नहीं ले जा पाते हैं। और ये सबसे बड़े मूर्ख यही लोग हुआ करते हैं, जो कार्य प्रारंभ नहीं करते उनका कुछ नहीं बिगड़ता है, उन्होंने कार्य प्रारंभ ही नहीं किया।
लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि काम शुरू करेंगे, उसमें पैसा लगाएँगे, अपना समय लगाएँगे, अपनी शक्तियों को उसमें लगाएँगे और फिर आधी दूर जाकर के थक जाते हैं और बैठ जाते हैं। देखिए, जो लोग आप में से व्यापार बिज़नेस करना चाहते हैं, उनको मैं व्यवसायी नहीं हूँ, मैं एक आचार्य हूँ, गुरु हूँ, आपको पढ़ाता हूँ, लेकिन ये बात आपसे कह रहा हूँ, ध्यान से सुनिए कि किसी भी व्यवसाय को करने के लिए एक हज़ार दिन चाहिए होते हैं। अगर आप एक हज़ार दिन का समय उसको दे सकते हैं, आपके पास एक हज़ार दिन का खाना पानी अपना इंतज़ाम है तो आप किसी भी व्यवसाय को शुरू कर लीजिए, एक हज़ार दिन के बाद वो फल फूल जाएगा। एक छोटा सा पौधा आप लगाते हैं जब कोई व्यवसाय शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप उसको बराबर सींचेंगे ही नहीं और तुरंत कहें कि वो फल देने लग जाए तो ये संभव नहीं होता है। जो भी अच्छे और बड़े व्यवसाय होते हैं, उनमें ऐसे समय लगता ही है। इस बीच में आपको उसकी ऊंचाई नीचाई भी देखने को मिल जाती है। कई बार बहुत सफलता मिलेगी, आपको ये लगेगा कि सब कुछ आपके पास आ गया। कई बार ऐसी असफलताएँ मिलेंगी, आपको लगेगा कहाँ इसमें मैंने अपना सिर डाल दिया। लेकिन इन सब के बाद अगर एक हज़ार दिन आपने उसके साथ व्यतीत कर लिए तो अवश्य ही वो आपको उत्तम फल प्रदान किया करता है। अब यहाँ अश्वत्थामा को ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मुझे ये कार्य करना नहीं चाहिए था, लेकिन अब शुरू कर दिया है और बीच में अगर इसको मैं छोड़ देता हूँ तो ये तो बिल्कुल मूर्खता वाली बात होगी। तो क्या किया जाए? तब उनको शिव याद आते हैं और वो भगवान शिव की शरण में जाते हैं, भगवान शिव की स्तुति करते हैं, प्रार्थना करते हैं। बड़ी लंबी स्तुति है, लेकिन एक दो श्लोक, क्योंकि शिव की स्तुति आ जाए और हम एक दो श्लोक भी उनकी स्तुति के ना गाएँ तो ये मन को बड़ा विचलित करता है। उग्रम स्थाणुम शिवम रुद्रम सर्वमीशानमीश्वरम गिरीशम वरदम देवम भवभावनमीश्वरम सितिकंठमजम शुक्रम दक्षक्रतुहरम हरम विश्वरूपम विरूपाक्षम बहुरूपे मुमापतिम। अब यहाँ जितने उनके कार्य हैं, स्तुति में तो वही किया जाता है कि उन्होंने त्रिपुर का विनाश किया है। पूरी स्तुति करने के बाद बड़ी लंबी स्तुति की है और अंत में अश्वत्थामा इस निर्णय पे पहुँचता है कि अगर मैं ये कार्य नहीं कर सकता हूँ तो मामा को और कृतवर्मा को अपना ये मुँह दिखाने का तो कोई अर्थ नहीं है। तो शिव की उपासना करते हुए वो शिव से ये कहता है कि हे शिव, मैं अपने इस शरीर की आहुति दे रहा हूँ। उपहारम महामन्यो अथात्मानम उपाहरत।
अब जो बलि का मंत्र है, उस मंत्र को बोलता है और उस यज्ञ कुंड के बीच में इदम आत्मान अद्याहम जातम अंगरिषे कुले, जो अंगिरा ऋषि के कुल में जिसका जन्म हुआ है, ऐसा मैं स्वग्नौ जुहोमि भगवन प्रतिगृहणी स्वमाम बलिम। मैं अपनी बलि दे रहा हूँ, आप मेरी इस बलि को स्वीकार कीजिए। इतना कहते हुए जो वो यज्ञ कुंड बना हुआ था, उस यज्ञ कुंड के बीच में अपने प्राणों की चिंता किए बिना। देखिए, जिद्दी लोग इसी प्रकार के होते हैं। अश्वत्थामा उस अग्निकुंड के मध्य में जाकर के बैठ जाता है, क्योंकि उसको अपने प्राण दे देने हैं। तब शिव प्रसन्न हो जाते हैं और प्रसन्न होकर के कहते हैं, सत्य शौचार्जवत भागई तपसा नियमेन चा। भाई, सत्य, पवित्रता, दयालुता, तपसा, नियम, इन सब के द्वारा मुझे प्रसन्न किया जा सकता है और तुम्हारी इस कठोर तपस्या से मैं प्रसन्न हुआ हूँ। क्या चाहिए? तब उसने शिव के पास से एक ऐसी दिव्य तलवार की याचना की है, क्योंकि उसके सारे अस्त्र शस्त्र वहाँ समाप्त हो गए थे। जिस तलवार को लेकर के वो रात्रि में उस शिविर के अंदर प्रवेश कर सके। यहाँ इस शिविर की रक्षक जिस आकृति का वर्णन है, वो भी शिव जैसी ही आकृति का वर्णन है। इसलिए एक तरीके से शिव को प्रसन्न करके और अब उस आकृति ने उनके मार्ग को नहीं रोका है और वो अश्वत्थामा जो है अंदर प्रवेश कर जाता है। अंदर प्रवेश करने के बाद सबसे पहले वो धृष्टद्युम्न के भवन में जाकर के पहुँचा है। वहाँ जाकर के तम शयानम महात्मानम विश्रब्धम अकुतो भय। अब इस समय तो धृष्टद्युम्न जो सेनापति है, उनको किसी प्रकार का भय नहीं है, क्योंकि दुर्योधन को भी मार दिया गया है, अब कोई बचे ही नहीं है उनकी तरफ़ से तो सब मर गए, और जो बचे हैं कृपाचार्य अश्वत्थामा तो क्या करने वाले हैं? ये तो जैसे कौरवों के गुरु हैं, ये कुरुकुल के गुरु थे, तो ये तो पांडव अगर वहाँ के राजा बनेंगे तो उनके गुरु उनके अधीन हो जाएँगे। इस प्रकार के कुछ निर्णय शायद इन्होंने सोच लिए हैं। कृतवर्मा तो द्वारकावासी हैं, तो उनके पास से भी कुछ इस प्रकार का इनको भय नहीं होगा। यानी कुछ इस प्रकार के निर्णय इन्होंने ले लिए हैं कि जिसकी वजह से बिल्कुल निश्चिंत होकर के ये सो रहे हैं। जाते ही अश्वत्थामा पैर की ठोकर मारता है और ठोकर मार के पहले उसको धृष्टद्युम्न को जगाता है। धृष्टद्युम्न आँख खोल के सामने देखता है अश्वत्थामा को खड़े हुए, हाथ में तलवार है।
जैसे ही धृष्टद्युम्न जगह है, अश्वत्थामा ने अपने हाथों से उसकी चोटी को पकड़ा है, उसके बालों को पकड़ के और घसीट के पृथ्वी पे पटक दिया है। और पृथ्वी पे पटकने के बाद लात घूसा कमर मध्य चटकना मुख भंजनम, उसकी गर्दन पे लात रख के और उसको मतलब तलवार से उसके सिर को नहीं काट रहा है अश्वत्थामा। पशु मारम मारयत, यहां लिखा है कि पशुओं की तरह उसको बहुत बुरी तरीके से मारा है। तब धृष्टद्युम्न प्रार्थना करता है, आचार्य पुत्र शस्त्रेण जहिमा मां चिरम कृथा। आचार्य पुत्र, आप अपने शस्त्र से मेरे मस्तक को काट दो, मुझे मार दो, लेकिन अब इस प्रकार से मुझे पीड़ा मत दो। देखिए, आपको किसी फ़िल्म का सीन लगे कि जहाँ हीरो ये कहता है कि तुम मौत मांगोगे लेकिन तुमको मौत नहीं मिलेगी। धृष्टद्युम्न की इतनी भयंकर दुर्दशा यहाँ पे की है कि किसी शस्त्र से उसको नहीं मारते हैं, मार मार के, मार मार के, पशुओं की तरह मार के, जहाँ तिल तिल मरना पड़े, इस प्रकार से उसको मारा है। धृष्टद्युम्न के मरने के बाद उसके चिल्लाने से बहुत सारे लोग जग गए हैं, लेकिन अभी भी आज 18 दिन के युद्ध के बाद सब इतने निश्चिंत सो रहे हैं कि उसको किसी प्रकार की चिंता नहीं है किसी को। तो जो लोग जग गए थे, रौद्रास्त्र का प्रयोग किया है, वही तलवार जो उसके पास थी, उससे उसने सबको, किसी का गर्दन, किसी के पेट में, किसी की छाती में, किसी के पीछे, किसी के मस्तक पे, किसी के हाथ में, जहाँ जिसके ऊपर प्रहार करते बना है, अश्वत्थामा ने सबको मारना शुरू कर दिया है। लिखते हैं रुद्रास्त्रेण व्यपोथयत, मतलब जैसे उस तलवार के द्वारा चारों तरफ़ तांडव मचा के रख दिया है। वहाँ से बाहर निकला तो उत्तमौजा का भवन दिखाई दे गया। उत्तमौजा के यहाँ पहुँचे जाके उसको भी जाकर के लात मारी है। लात मार करके उत्तमौजा को भी जगाया है और फिर उसको भी कंठे चोरसी तेजसा पाते ने आक्रम्य, उसकी गले पे और छाती पे अपने घुटने टिका के और उसको बिल्कुल ज़मीन पे दबाते हुए पशुओं की तरह मार मारते हुए उत्तमौजा को भी मारा है। उत्तमौजा की चीख को सुनकर के युधामन्यु वहाँ आकर के पहुँच गए हैं। युधामन्यु को यह लगा कि कोई राक्षस आ गया है रात्रि के समय, जिसने इस प्रकार से उत्तमौजा के ऊपर आक्रमण किया है। गदा लेकर के द्रोणाचार्य के पुत्र अश्वत्थामा के ऊपर वो दौड़ता है।
लेकिन द्रोणाचार्य का ये पुत्र आज इस निर्णय के साथ आया है कि पांचाल देश का एक भी योद्धा बचना नहीं चाहिए। उसको भी उसी प्रकार से लात मार के और पृथ्वी पे गिरा देता है। देखिए, नींद में ही है। ये लोग अभी बिल्कुल होश में नहीं है। हो सकता है कि मदरा वदरा का पान भी किया हो आज, क्योंकि आज तो सब कुछ निश्चिंत हो गए हैं। और ऐसे लोग तो अधिकांशता ऐसी स्थिति में मदिरा वगैरह का पान करके ही सोते हैं। तो इस वजह से ये लोग होश में नहीं है। गधा लेके दौड़े सही, लेकिन एक लात पड़ी है, नीचे गिर गए हैं। और फिर उसी तरीके से पत्सुवत तथैव एनम मार मारे पशुओं की तरह उसको भी मारा है। यहाँ इन तीनों भाइयों को मारने के लिए ये युधामन्यु और उत्तमोजा भी द्रौपदी के भाई ही हैं। धृष्टद्युम्न की तरह इन लोगों को मारने के लिए भी किसी शस्त्र का प्रयोग नहीं किया है। इनको इतनी बुरी मार मारी है कि जिसको कहते हैं कि सात पीढ़ियाँ याद रखें। इसके आगे की कथा आपको अगले वीडियो में सुनाएँगे। मैं हूँ डॉक्टर hariniwas और चैनल का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti। मैं समझता हूँ कि आपको आनंद आ रहा है। अगर अच्छा लग रहा तो मित्रों के साथ शेयर अवश्य करें। फिर से एक बार धन्यवाद।